हेलो दोस्तों, आज के current affairs के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, बजट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान के अनुच्छेद एक सौ बारह में बजट संबंधी प्रावधान है। बजट संसद के उच्च सदन में वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? देखिए जो इसका स्टेटमेंट फर्स्ट है वो सही है। ठीक है, देखिए अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने एक फरवरी दो हज़ार बीस को आगामी वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए केंद्रीय बजट प्रस्तुत की है। देखिए मंदी के दौर से गुजर रही भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए यह बजट काफी महत्वपूर्ण थी। निरंतर गिरती आर्थिक वृद्धि दर और मुद्रास्फीति संबंधी हालिया आंकड़ों ने बजट निर्माण की प्रक्रिया को काफी जटिल बना दिया। देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था को मौजूदा मंदी से उबारना और वर्ष दो हज़ार चौबीस तक भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य प्राप्त करना बजट निर्माताओं के समक्ष बड़ी चुनौती है। ठीक है, देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बारह में यह प्रावधान है कि राष्ट्रपति प्रत्येक वित्तीय वर्ष में भारत सरकार की अनुमानित प्रतियों और व्ययों का विवरण संसद के दोनों सदनों में प्रस्तुत कराएगा। ठीक है, बजट वित्त मंत्री या उसके द्वारा नामित व्यक्ति के द्वारा संसद के निम्न सदन यानी लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। देखिए भारतीय संविधान में शासन प्रणाली की त्रिस्तरीय व्यवस्था अपनाई गई है। पहले तो सर्वप्रथम इसमें होता है केंद्रीय सरकार, फिर राज्य सरकार, फिर होता है आपका स्थानीय सरकार। स्थानीय सरकारों में देखिए जैसे नगर निगम, नगर पालिका और जिला परिषद। उसके अनुसार देखिए सरकारें जो होती हैं, उक्त सरकारें अपना अपना बजट तैयार करती हैं जिसमें अपेक्षित राजस्व और प्रस्तावित व्यय का अनुमान होता है। उन्हें केंद्रीय बजट या राज्य बजट और नगर पालिका बजट कहते हैं। ठीक है, देखिए वर्ष दो हज़ार सत्रह से पूर्व सरकार द्वारा अपने अपेक्षित राजस्व और अनुमानित व्यय का विवरण यानी केंद्रीय बजट को फरवरी के माह के अंतिम कार्य दिवस पर प्रस्तुत किया जाता था, किंतु वर्ष दो हज़ार सत्रह से इस प्रथा को बदलते हुए सरकार ने पहली बार एक फरवरी को बजट प्रस्तुत किया था और तब से यह प्रत्येक वर्ष एक फरवरी को ही बजट प्रस्तुत किया जाता है। देखिए भारतीय संविधान में बजट शब्द का कहीं भी प्रयोग नहीं किया गया है। इस संदर्भ में भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ बारह में वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रयोग किया गया है। ठीक है, देखिए इस प्रकार कहा जा सकता है कि बजट एक वार्षिक वित्तीय विवरण होता है जो वित्तीय वर्ष के दौरान अपेक्षित राजस्व और अनुमानित व्यय को दर्शाता है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। देखिए एक तरफ वेधशाला दिया हुआ है, दूसरी तरफ कंट्री का नाम दिया हुआ है और इसे हमें सुमेलित मतलब फाइंड आउट करना है कौन सा सही सुमेलित है। देखिए दिया हुआ है Gemini South Cerro Tololo Inter American Observatory, उसके साथ दिया हुआ है Argentina, L B T Mount Graham Observatory संयुक्त राज्य अमेरिका, उसके साथ देखिए अब नीचे दिया हुआ है Daniel K Inouye solar telescope, उसके साथ दिया हुआ है फ्रांस। ठीक है, अब देखिए इसमें से हमारा जो सही है वो है सेकंड। ठीक है, देखिए हाल ही में अमेरिकी संस्थान नेशनल साइंस फाउंडेशन ने हवाई द्वीप पर स्थित Daniel K Inouye solar telescope की सहायता से सूर्य की सतह की तस्वीरें प्राप्त करते हुए सूर्य की सतह से संबंधित कुछ अभूतपूर्व जानकारियां एकत्रित की हैं, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। ठीक है, देखिए एन एस एफ ने हवाई स्थित D K I S T Daniel K Inouye solar telescope द्वारा अपने पहले सर्वेक्षण से संबंधित आंकड़ों और तस्वीरों को जारी किया है। देखिए Gemini South Cerro Tololo Inter American Observatory जो है वो चिली में है। ठीक है, L B T Mount Graham Observatory संयुक्त राज्य अमेरिका में है और Daniel K Inouye solar telescope जो है हवाई द्वीप संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत आता है। ठीक है, देखिए बात करते हैं चिली की, तो चिली की जो कैपिटल है वो है सेंटियागो और इधर देखिए जो इसके साथ कंट्री लगती है वो है पेरू और बोलिविया और इधर अर्जेंटीना, और इधर देखिए आपका ये लगता है समुद्री सीमा जो है साउथ पैसिफिक ओशियन। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, संप्रीति दो हज़ार बीस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है। इसकी शुरुआत वर्ष दो हज़ार नौ में हुई थी। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए जो इसकी स्टेटमेंट सेकंड है वो सही है। ठीक है, देखिए संप्रीति दो हज़ार बीस जो है भारत और बांग्लादेश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। इसका जो उद्देश्य है भारत और बांग्लादेश की सेनाओं के बीच व्यापक स्तर पर अंतर संचालन और सहयोग को बढ़ाना है। ठीक है, देखिए इसकी जो शुरुआत हुई थी यह हुई थी वर्ष दो हज़ार नौ में। देखिए यह जो है तीन से सोलह फरवरी तक भारत के उमरोई उमरोई जहां ये मेघालय में है, ठीक है, भारत और बांग्लादेश के बीच यह संयुक्त सैन्य अभ्यास संप्रीति दो हज़ार बीस का संचालन होगा। ठीक, देखिए यह जो अभ्यास है दोनों देशों के बीच यह नौवां अभ्यास है। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भुवन पंचायत पोर्टल पंचायती राज मंत्रालय की ग्राम पंचायत विकास योजना प्रक्रिया में सहायता करने के लिए भू स्थानीय सेवाएं प्रदान करेगा। भारत की पहली फ्रूट ट्रेन को आंध्र प्रदेश की ताड़ीपत्री रेलवे स्टेशन से जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई के लिए रवाना किया गया। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? देखिए ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ठीक है, देखिए हाल ही में अंतरिक्ष विभाग के राज्य मंत्री ने विकेंद्रित योजना के लिए अंतरिक्ष आधारित सूचना सहायता पर राष्ट्रीय कार्यशाला का उद्घाटन किया है। देखिए इस अवसर पर उन्होंने बेंगलुरु में Bhuvan Panchayat V three point zero web portal भी लॉन्च किया है। देखिए इसरो ने सरकारी परियोजनाओं के बेहतर क्रियान्वयन और निगरानी के लिए भुवन पंचायत वेब पोर्टल का तीसरा संस्करण लॉन्च किया है। इस पोर्टल के माध्यम से पहली बार पूरे देश के लिए one is to one thousand के पैमाने पर आधारित एक विषमगत डेटाबेस उपलब्ध होगा। इस डेटाबेस को एकत्रित उच्च रिजोल्यूशन उपग्रह डेटा के आधार पर तैयार किया गया है। ठीक है, देखिए यह जो परियोजना है कम से कम दो साल तक चलेगी। इस परियोजना के तहत इसरो ग्राम पंचायत सदस्यों और हितधारकों के साथ मिलकर उनकी डेटा आवश्यकताओं को समझेगा। देखिए यह जो पोर्टल है पंचायत सदस्यों एवं अन्य लोगों के लाभ के लिए डेटाबेस विजुअलाइजेशन एवं सेवाएं प्रदान करेगा। यह परियोजना पंचायती राज मंत्रालय की ग्राम पंचायत विकास योजना प्रक्रिया में सहायता करने के लिए भू स्थानीय सेवाएं प्रदान करेगी। इस पोर्टल का उपयोग मुख्य रूप से पंचायती राज संस्थानों और ग्राम पंचायतों से संबंधित विभिन्न हितधारक करेंगे। ठीक है, देखिए इसरो ने विकासात्मक योजनाओं के कार्यान्वयन एवं निगरानी के लिए उपग्रह से प्राप्त डेटा के आधार पर बुनियादी योजनागत इनपुट के साथ जमीनी स्तर पर ग्राम पंचायतों की मदद के लिए S I S D P परियोजना शुरू की है। देखिए इस परियोजना में हैदराबाद स्थित नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर प्रमुख भूमिका निभाएगा। देखिए नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर जो है इसरो के प्रमुख केंद्रों में से एक है। देखिए S I S D P परियोजना का चरण फर्स्ट वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह, ठीक है, दो हज़ार सोलह सत्रह में सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। S I S D P के चरण फर्स्ट के अनुभव के आधार पर S I S D P update आरंभ किया गया। देखिए इस परियोजना के तहत तैयार किए गए जियो डेटाबेस उत्पादों और सेवाओं का भुवन जियो पोर्टल के माध्यम से प्रसार किया जा सकता है। इससे ग्राम पंचायत सदस्यों और अन्य हितधारकों के लाभ के लिए डेटाबेस विजुअलाइजेशन, डेटा एनालिटिक्स आदि हेतु विकसित जियो पोर्टल का उपयोग करने में आसानी होगी। ठीक है, देखिए अब बात करते हैं फ्रूट ट्रेन की। भारत की पहली फ्रूट ट्रेन को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में ताड़ीपत्री रेलवे स्टेशन से जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के लिए मुंबई के लिए रवाना किया गया है, जहां से इन फलों की जो खेप है ईरान भेजा जाएगा। ठीक है, देखिए इससे क्या होगा कि समय और ईंधन दोनों की बचत होगी। अब तक एक सौ पचास ट्रकों द्वारा कंटेनरों को सड़क के माध्यम से नौ सौ किलोमीटर से अधिक दूर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट यह भेजा जाता था, जहां इन तापमान नियंत्रित कंटेनरों को जहाज पर लादा जाता था। ठीक है, देखिए अब बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू पोर्ट की। देखिए नवी मुंबई स्थित जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट को पूर्व में न्हावा सेवा बंदरगाह के नाम से जाना जाता था। यह भारत का शीर्ष कंटेनर पोर्ट है जो भारत में सभी प्रमुख पोर्ट्स का पचपन प्रतिशत कंटेनर कार्गो संचालित करता है। देखिए इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी छब्बीस मई उन्नीस सौ नवासी को हुई थी। ठीक है, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में की गई थी। इसका मुख्यालय जो है जिनेवा में स्थित है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? देखिए जो इसका स्टेटमेंट फर्स्ट है वो सही है। ठीक है, देखिए संयुक्त राष्ट्र बाल कोष संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बनाया गया था। ठीक है, देखिए पूर्व में इसे संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष कहा जाता था। पोलैंड के चिकित्सक लुडविक रासमन ने यूनिसेफ का गठन करने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। इससे बनाने का जो मुख्य उद्देश्य था, द्वितीय विश्व युद्ध में तबाह हुए देशों में बच्चों और माताओं को आपातकालीन स्थिति में भोजन और स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराना था। देखिए उन्नीस सौ पचास में यूनिसेफ के दायरे को विकासशील देशों में बच्चों और महिलाओं की दीर्घकालिक जरूरतों को पूरा करने के लिए विस्तारित किया गया था और उन्नीस सौ तिरपन में यह संयुक्त राष्ट्र का एक अस्थायी हिस्सा बन गया और इस संगठन के नाम में से अंतर्राष्ट्रीय एवं आपातकालीन शब्दों को हटा दिया गया। अब इसका जो नाम है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष है, किंतु मूल संक्षिप्त नाम यूनिसेफ को बरकरार रखा गया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं होरस की। देखिए हाल ही में मिस्र के पुरावशेष मंत्रालय ने मिन्या गवर्नोरेट में एक पुरातात्विक स्थल पर प्राचीन महायाजकों की समाधि और आकाश देवता होरस को समर्पित पत्थरों से निर्मित एक कब्र की खोज की है, जिसकी वजह से यह चर्चा में है। देखिए इस खुदाई में सोलह समाधियों सहित बीस पत्थरों से निर्मित कब्रें मिली हैं। अल गोरिफा पुरास्थल जो काहिरा के दक्षिण में तीन सौ किलोमीटर दूर स्थित है, पर कब्रों के बारे में चित्रलिपि में उत्कीर्ण है। ठीक है, पत्थरों से बनी इन कब्र आइसिस और ओसिरिस के पुत्र होरस को समर्पित है। इसमें पंखों को फैलाते हुए देवी नट की मूर्ति भी मिली है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.